नमस्कार जी मैं संधे यह देखिए फ्रेंट्स टाइगर रोज अब खिलने लग गया है और इसकी साइज में भी थोड़ा सुधारा है और यह बड़े-बड़े से खिलने लग गया है तो यह देखिए यह कलिया बन ही रही है वाकि यह सूट जो है नए-एसे आ ही रहे हैं त किनारे पहले था तो मैं अब इसको दूसरी तरफ ले आई हूं यह देखिए तो इससे पहले की वीडियो में आप लोगों ने देखा हुआ कि मैंने गुड़ाई करके इसको छोड़ दिया था तब से मैंने दो तीन दीन होगे इसको पानी नहीं डाला और यह थोड़ी से प्लांट यह देखिए बढ़ाई हुए और यह थोड़ी से मुर्जास ही रही है तो मैंने इसे पानी नहीं डाला आप में पहले इसमें फटिलाइजर दूंगी फिर इसके बाद इसे मैं पारी डालोंगी तो क्या फटिलाइजर दूंगी मैं आप लोगों से वह आज सेयर क डालोंगे नीमखली पाड़र ज्यादा था में एक किलो की लगवग लेकर आये थी लेकिन प्लांट की रिपोर्टिंग जब करने लगी तो उसमें मिझे जुरुत पढ़ने लगा तो उसमें मैं ज्यादा यूज हो गया और खतम भी हो थोड़ा सा बचा था तो अम में इस अगर आप लोग के पास नीमखली ना हो तो आप उसमें थोड़ा सा बुड़े लकड़ी की राख एक मुठी मतलब हर गमले में एक या आधा मुठी लकड़ी की राख आप एड़ कर सकते हैं क्याने का मतलब गोबर की खाद के साथ लकड़ी की राख भी मिक्स कर सकते हैं य इसके साथ मैंने थोड़ा साथ नीम खलीपाउडर मिक्स कर लिया है अच्छे से इसको अब में सबी गमलों तो इसको में ब्लगे बढ़ा हो गहिए इसकी यह देखिए कितनी ड्राइ तो इसको ऊपर ही रख दे रहे हूं और जैसे पज़े से पानी पड़ेगा वैसे जो है इसका जो लिक्विट पदार्थ है वो नीचे इसकी जड़ों तक जाते रहेगा और ऐसे इस तरीके से क्या है कि मल्चिंग काम भी हो जाएगा क्योंकि अब आने वाला टाइम जो है तो यह देखिए अमें धीरे धीरे सभी अगरों में इस तरीके से दाल दूँगी आ उपनी थोड़ा उपर से डलते रगा जैसे धीरे धीरे पानी डरेगा वैसे इसके लिक्विट है इसके पानी डाल के दिखाने आप लोगोगों को पानी हम बॉतना हिइं डालेंगे जितना इसके गंदे में ही पानी रहाया मतलब वह इतना नरा एकिंद्रेंश रूल से पानी ड्रेन आउट होकर निकले थोड़ा-थोड़ा हम सब में डाल देंगे अब जैसे हलकालका यह पौध हम बुर्जा रहा है तो इसको पानी भी मिल जाएगा और यह फटिलाइजर भी मिल जाएगा इस तरह के से करते रहोंगे आज आप लोग उसे कुछ और भी में शेयर करना चाहूंगे तो यह देखिए फ्रेंट्स मेरा बदलता हुआ गार्डन आज मैंने अपने गार्डन को काफी चेंज किया है तो इधर की साइड जितने रोज प्लांट थे मैं उधर की साइड मैंने रख दिये हैं तो चलिए दिखाते हुए यहां पर जैसे अब इसका डॉर्मेंसी टाइम हो रहा है तो इसको सेट के नीचे मैंने रख दिया है चज्जे के नीचे रख दिया है कि ताकि इस पर पाले का असर ना हो तो जितने बड़े-बड़े प्लांट थे मैं उसको इधर दिवाल के सहा बाकि ले आई हो इस तरहीं के से बाकि हंगिंग प्लांटर जो जैसे था वह वैसे ही है जो जो देखिए और बाकि यह गुड़ेहल का प्लांट यह उस कोने पर रखा हुआ था उसकोने पर वहांसे लिला के मैंने यहां पर रख दिया है और बाकि यह देखिए यह देखिए इनमें सब में प्लांट लग चुके हैं यह देखिए अब जब फूल खिलेंगे तो बहुत खूबसूरत लगेगा यह नीचे में देखिए पलांट श्राइब लगा दिये हैं और जो प्लांट चाहए वाले उनको मैंने सेठ के प्लांटर में ले आई हूं और कुछ लभी लाने बाकी हैं तो उसको मैं कर लेकर आऊंगी और जो पुराने गुल्दाओदी के प्लांटे इसमें भी बढ़ आ गई है यह देखिए यह देखिए सबको एक लाइन से मैंने लगा दिया है इदर गुलाब के प्लांट हो गए यह देखिए अभी इनमें पारिन इदर टमाटर लगे वे हैं इसमें फूल भी आने लग गए यह देखिए इसमें फूल भी आने लग गए है इधर गुले दाओदी के कुछ मैंने कटिंग्स लगा वे थे वो है यह देखिए गुले दाओदी कि खिलने भी लगा कितना खोवसूरत खोवल्ड रहा है इधर पूलोथिन में मैंने लगाए थे इधर देखिए बल्म मैंने लगा बागी यह प्लांट जो कटिंग से लगे हुए हैं। वाकी इसमें मैंने लासुन लगा रखे हैं और यह जो है डल्या इसब सब्सक्राइब के लिए तयार कर रहे हूं नीचे जो है पतियां वर्गेर हो रहा है बेसमें बेसमें मैंने बिछा रही और बाकी ऊपर इस तरीके स तो इसमें भी कुछ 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 कर दूंगी किसी में दन्या कि समय पालक वाकी है तदेकी तयार हो रहा है और जब इतना ब्र जाएगा इतना इस यहां तक भरघार पृख दोँगी जिस कि जड़ जो है नीचे तक नहीं जाती है मैंकि यह मैंने प्लांट देखी अच्छा ग्रोव कर रहा है अब इसकी जो बेल है यह बाहर को निकलने लग गई है तो इसे में और भी कटिंग बना के मतलब और भी लगा लोंगे कटिंग करके और यहां से भी अच्छी गृत आने लग गई इस बैकि यह प्याज का प्लांट यह देखिए आप लोग के साथ मैंने गुरो किया था तो इसमें इतनी इतनी लीफ आने लग गई हैं बीच में जगा खाली हो गया था तो एक प्याज से लिफें बाति हैं और घर में देखा मैंने कि आयरी तो इसकी बड़ी बड़ी पत्ति आने लग गई ऑर भाकी 7 गड़ा गाट तो बथवा देखे ग्रू हो गया यह कर्श दृक्त मिर्ची का प्लांट तो अक्सर आप लोग को दिखाया ही करते हैं कितनी पकग सी गई है लाल हो रही है पानी डालना है सब मुर्जहा से रहे हैं अब पानी डालूंगी इसमें में बाकी एक किनारे साइड में पढ़ता है तो जितने प्लांट सेफ करने थे वह इधर मैंने बाकि लेमन ग्रास यह भी ठिक ठक चल रही रहा है अभी तक यह महंदी का प्लांट इसकी प्रूनिक करनी है लाकि सर्दियों में यह दोर्मींस में चला जाता है पत्य सारी जड़ा देता है लेकिं फिराल ठीक ठक चल रहा है यह कि यहां से मेरा गार्डन कुछ इस तरीके से दिख रहा है आज पूरा दिन मैंने मेहनत किया इसके पीछे अभी फूल लगते ही जा रहे हैं और अभी नर्सरी जाना बाकी है तो वहां से भी कितने फूल आएंगे और लगते जाएंगे तो फ्रेंट्स पॉधों में पानी डालना अभी मुझे बाकी है और मैं यहीं पर नोटिफिक्सेशन आपके मुबाइल इसक्रीन पर आप लोग को जल से जल मिल सके तो इसी तरह आप भी प्लांट लगाएं अच्छे अच्छे नर्सरी जाएं सैप्लिंग ले आएं सैप्लिंग लगाएं मिलते हैं नए वीडियो में किसे नए टॉपिक के साथ इसी तरह अ नहीं बाएं बाएं